ओम शांति। अपनी स्थिति को अचल, अडोल और एक रस रखने के लिए बाबा ने हमें बहुत सारा ज्ञान दिया है, सीक्रेट्स बताए हैं। मैं एक गुह्य रहस्य आपके सामने रखकर इस बात को आगे लेता हूँ। बाबा ने कहा, यदि तुम अचल अडोल स्थिति के सिंहासन पर स्थित रहो तो समस्याएँ सिंहासन के नीचे दबकर नष्ट हो जाएँगी। कितना बड़ा राज बताया भगवान ने। तो ऑन एनी कॉस्ट हमें अचल अडोल रहना है, किसी भी कीमत पर हमें अचल अडोल और स्थिर रहना ही है। ये हम अपना मन बना लें जरा। अगर हम ये संकल्प भी दृढ़तापूर्वक करते हैं ना कि मुझे अचल अडोल रहना है, मुझे विचलित नहीं होना है, तो भी बहुत सारी बातें सहज समाप्त हो जाती हैं। हम याद रखें, बातें बहुत छोटी हैं, हमारी स्थिति बहुत बड़ी चीज़ है। हमें छोटी छोटी बातों के कारण अपनी महान स्थिति को, जिसके द्वारा विश्व का कल्याण होना है, उसे गंवाना नहीं है। तो ड्रामा में बहुत सारी चीज़ें बाबा ने हम सबको कही हैं, जैसे जो कुछ हो रहा है वो कल्याणकारी है। अगर तुम्हें कहीं असफलता भी दिख रही है तो असफलता के पर्दे के पीछे भी सफलता छुपी हुई है। पर्दा हटेगा, सफलता दिखाई देने लगेगी। थोड़ा इंतजार करना होता है। तो ड्रामा का बहुत ही गुह्य ज्ञान हम सबके पास है। हर आत्मा का अपना अपना पार्ट है, हर आत्मा अपना अपना भाग्य बना रही है, अपने अपने कर्म अनुसार अपना भाग्य खा रही है। चाहे आपके घर में आपके बच्चे हैं, कोई होशियार है, कोई पढ़ने लिखने में डल है, कोई बुरे संग में है, कोई बहुत उन्नति कर रहा है, कोई बहुत आज्ञाकारी है, कोई बहुत महान है, तो कोई दूसरे तरह का है, निगेटिव है। हमें साक्षी होकर देखना ही है। आप कहेंगे तो हम उनके लिए कुछ न करें क्या? कुछ तो करो, लेकिन करो वो जिससे कुछ फायदा हो। आप चिंता में डूब गए, आपको नींद नहीं आती है, ये कुछ करना नहीं है, ये तो हाथ बिल्कुल सरेंडर कर देना उनके आगे। आपको करना है उन्हें वाइब्रेशंस देना, स्वमान में रहकर आत्मिक दृष्टि के साथ उन्हें दो अच्छे वचन बोलना, क्योंकि जहाँ प्यार है, स्वमान है, शुभ भावनाएं हैं, वहाँ हमारे बोल का प्रभाव दूसरों पर बहुत ही गहरा होता है। इसका हम प्रयोग करेंगे, घबराएंगे नहीं। तो ड्रामा में सब कुछ कल्याणकारी है। जो बुरी चीज़ें हमें दिखाई देती हैं वो भी कल्याणकारी हैं, हम उसे समझ नहीं पाते।
कोई बीमारी आई है, आप सोचेंगे ये कल्याणकारी कैसे है, इसके लिए गुह्य ज्ञान चाहिए। कोरोना आया है, ये कल्याणकारी कैसे है, हम सब देखेंगे। नई नई चीज़ें खुलेंगी, नई अपॉर्चुनिटी खुलेंगी, देश और आगे विकसित होगा। लेकिन इससे जो पाप आत्माएँ हैं उन्हें नुकसान भी होगा, उन्हें कष्ट होगा। सो उन्हें तो कष्ट होना ही चाहिए, उन्हें उनके कर्मों की सजा मिलनी ही चाहिए जिसने दूसरों को बहुत डराया धमकाया है, जिन्होंने दूसरों की संपत्ति पर अपना हक जमा लिया है, दूसरों की जमीनें हड़प ली हैं, उन्हें तो सजा मिलनी चाहिए। कोर्ट तो उन्हें सजा नहीं देता, वहाँ से तो बच जाते हैं वो। तो कोरोना आ गया है उन्हें सजा देने के लिए। इसलिए सब कुछ कल्याणकारी हो रहा है। हम ड्रामा की इस गुह्यता को समझें। हर आत्मा अपना अपना पार्ट बजा रही है, इसलिए यहाँ किसी का कोई दोष नहीं है। थोड़ा सहज भाव आ जाएगा इससे। सहज भाव धारण कर लें हम अपने जीवन में और साक्षी होकर इस खेल को देखा करें, कैसे ये खेल सतयुग से और कलयुग अंत तक चलता आया है। हर आत्मा ने अपना अपना पार्ट प्ले किया है। कुछ इस ड्रामा में हीरो एक्टर हैं तो कुछ साधारण एक्टर हैं, कोई विश्वराज अधिकारी बनते हैं, कोई साधारण प्रजा रह जाते हैं। ये सब अपना अपना पार्ट है, अपने अपने कर्मों का खेल है, अपना अपना भाग्य है। तो हम सहज भाव से साक्षी रहें, बहुत चीज़ों के बारे में हल्के हो जाएं, बहुत चीज़ों के बारे में संकल्प करें। ड्रामा में समय बीतेगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस तरह हम अपनी स्थिति को अचल अडोल बनाएं। ओम शांति।